हेलो दोस्तों, welcome to unlimited education. मैं हूं अभिजीत कुमार और मैं बात करने जा रहा हूं R R B J E के बारे में। और इसमें मैं बात कर रहा हूं आप लोगों का electronics and allied engineering exam group के बारे में। और इसमें हम लोग देखेंगे सिलेबस। आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, इसका पीडीएफ और जितना भी लेक्चर होगा सारे का पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगा। Facebook page, Facebook group, सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप लोग ज्वाइन कर लेना। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात जो मैं बार बार हर लेक्चर में बोलता हूँ, फालतू का आप लोग अपना पैसा मत बर्बाद करो, आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो और कोशिश करो सब्सक्राइब करके रेगुलर फॉलो करने का, और शेयर कर दो ताकि उन स्टूडेंट्स तक ये वीडियोज या ये चैनल पहुंच पाए और वो फ्री ऑफ कॉस्ट आसानी से अपना प्रिपरेशन कर पाए। हम लोगों का मेन एम है आप लोगों का सिलेक्शन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो आप लोग बस फॉलो करते रहो और थोड़ा सा शेयर करो या अपने अपने फ्रेंड को बता दो। तो यहाँ पे देखो सिलेबस है, और एक चीज मैं क्लियर आप लोगों को बता दूं कि ये सिलेबस आपको दो तीन टीचर मिल करके कवर करेंगे, तो आप लोग ये मत समझना कि मैं अकेला इसको कंप्लीट करने जा रहा हूँ। आपका जो है इस चैनल पे total seven to eight teachers हैं, ठीक है, और सब मिल करके जो है सो आपका कंप्लीट करेंगे। मेरा मैकेनिकल है, मैंने मैकेनिकल से बीटेक किया हुआ है, एमटेक किया हुआ है, मैं मैकेनिकल पे ज़्यादा फोकस करूंगा। आपका जो है इलेक्ट्रॉनिक्स वो टीचर ज़्यादा अच्छे से पढ़ाएंगे जिसने इलेक्ट्रॉनिक्स में एमटेक किया हुआ है। इलेक्ट्रिकल वालों को इलेक्ट्रिकल वाले टीचर्स पढ़ाएंगे, कंप्यूटर साइंस वालों को कंप्यूटर साइंस वाले टीचर्स पढ़ाएंगे, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि एक अकेला इंसान आपको सारा ट्रेड करवा दे। तो आप लोग बस फॉलो करते रहो और मेरा काम है कि आप लोगों को कौन सा टीचर से लेक्चर दिलवाया जाए। यहाँ पे देखो ये सिलेबस है आपका, चैप्टर नंबर वन देखो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स एंड मटेरियल है आपका। उसके बाद ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज एंड सर्किट है। उसके बाद आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो ये आपको कंप्यूटर साइंस का टीचर भी अच्छे से कवर कर सकता है, इलेक्ट्रिकल का टीचर भी अच्छे से कवर कर सकता है, और मैं खुद भी इसको अच्छे से कवर कर सकता हूँ। ओके, फिर आपका क्या लीनियर इंटीग्रेटेड सर्किट है। उसके बाद आपका micro processor and micro controller है। फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट है, टोटल सिक्स हुआ आपका। इसके बाद आपका चैप्टर सेवन है कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग। चैप्टर एट है आपका डाटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क, काफी अच्छा है ये, ये भी आपका कंप्यूटर साइंस का टीचर करवा देगा काफी अच्छे से। और यहाँ पे क्या है chapter number nine computer programming. एक चीज आप लोग और नोटिस करना कि कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग जिसका भी ट्रेड है वो लोगों को आपका electronics and allied engineering exam group he option में आया था फॉर्म फिलअप करते टाइम। तो कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग वाले भी यही सिलेबस फॉलो करेंगे, ठीक है। चैप्टर नंबर नाइन क्या आपका कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, और चैप्टर नंबर टेन क्या है बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। ये मैं अच्छे से कवर करवा दूंगा, ये कंप्यूटर साइंस वाले टीचर अच्छे से कवर करवा देंगे। मतलब आपको ये समझना है कि आपका भी ये ट्रेड जो है सो हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट होगा, लेकिन टू थ्री टीचर्स मिल करके अच्छे से, ठीक है। एक टीचर जबरदस्ती खत्म करेगा वो अच्छा बात नहीं है। क्वालिटी नहीं डिक्रीज होना चाहिए चैनल पे, ना तो कंटेंट में, ना ही एक्सप्लेनेशन में और ना ही समझाने में। ओके, मैं आप लोगों के लिए इतना कर रहा हूँ, आप लोग सिर्फ एक चीज करो, शेयर करो, चाहो कोशिश करो थोड़ा सा, ताकि ये चैनल का नाम उन लोगों तक भी पहुंच सके जो लोग ज़्यादा मनी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ट्यूशन ज्वाइन नहीं कर सकते हैं या विलेज में रहते हैं और पढ़ाई करना चाहते हैं, ठीक है। तब तक आप लोग मन से एग्जाम का तैयारी करो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye, thank you.